Hello everyone, I am Ramesh Nishad and welcome you all on behalf of Abhipsa and Abhipsa team. जैसा कि आप जानते हैं कि हम एक मिशन चला रहे हैं जिसका नाम है मिशन 2023, जिसमें ढेर सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स आपको वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड किए जा रहे हैं ताकि आपके ज्यादा से ज्यादा नंबर आए। तो पिछले वीडियो लेक्चर में हमने देखा था प्रीवियस ईयर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स, आज हम उसी को कंटिन्यू करने वाले हैं। तो ये है पार्ट 3। तो स्टार्ट करते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है what does the third level refer to. यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो थर्ड लेवल है वो क्या रेफर करता है, यानी ये किस लिए प्रयुक्त हुआ है। तो द थर्ड लेवल जो है ये ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के एक सबवे के लिए प्रयुक्त हुआ है, यानी सबवे इट मीन्स भूमिगत पथ के लिए। तो हमारा जो आंसर हो जाएगा वो इस तरह से होगा, the third level refers to the subway of the Grand Central Station. तो इस तरह के जो क्वेश्चंस होते हैं ये आपके 2 नंबर के आते हैं, जिसमें आप एक सेंटेंस में, दो सेंटेंस में, तीन सेंटेंस में आंसर्स दे सकते हैं। Now let's see the next question, why does Charlie call the world in 1894 peaceful. यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो चार्ली है वो 1894 की लाइफ को वो पीसफुल क्यों कहते हैं। वो ऐसा इसलिए कहते हैं क्योंकि जो मॉडर्न वर्ल्ड है, मॉडर्न, मॉडर्न जो वर्ल्ड है वो insecurity, fear, war, worry, stress, इन सारी चीज़ों से भरा पड़ा है। लेकिन 1894 की जो लाइफ है वो काफ़ी पीसफुल है, काफ़ी शांति है। वहाँ पे एक दूसरे की मदद करने के लिए लोग जो है कंपनी देते हैं, तो इसलिए वो ऐसा कहते हैं। तो आंसर हो जाएगा the modern world is full of insecurity, fear, war and worries. Charlie just wants to escape, so he wanders into the fanciful world of 1894, which is much away from he harsh realities of life. Thus he finds it peaceful. Now let's see the next question. How is the Grand Central Station a symbol of escape? यहाँ पे पूछा जा रहा है कि जो ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन है वो एस्केप का सिंबल क्यों है, कैसे है। तो एस्केप इट मीन्स पलायन, पलायन का सिंबल क्यों है। तो वो ऐसा इसलिए कहते हैं कि ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन का एक सबवे है, यानी भूमिगत पथ है, जिसमें ढेर सारे टनल है जो कि एक ढेर सारे शहरों, पीसफुल शहरों की ओर लेकर के जाते हैं, जहाँ पे कोई भी व्यक्ति जा सकते हैं। तो इसलिए वो जो है ऐसा कहते हैं। तो हमारा जो आंसर होगा वो होगा the Grand Central Station has a subway, it has many tunnels, each of these tunnels takes people to different places in the city. They help one to escape from the din and bustle the city and thus is a symbol of escape. So इस तरह से वो कहते हैं। Now let's see the next question. What is a first day cover? First day cover क्या है? तो जब जो है स्टैम्प जो है इशू किया जाता है तब स्टैम्प कलेक्टर्स जो है उसे खरीदते हैं और सेलिंग के फर्स्ट डे वो क्या करते हैं, उसे वो मेल के रूप में वो सेंड करते हैं।
और वो जो डेट होता है, इसमें जो डेट दिया हुआ रहता है वो पोस्ट ऑफिस की जो स्टैंप है उसके द्वारा पता चल जाता है, उसके द्वारा डिसाइड होता है कि कौन से डेट का है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि जो एनवेलप है, जो लिफाफा है, वही जो है फर्स्ट डे कवर है। तो हमारा आंसर हो जाएगा when a new stamp is issued, stamp collectors buy some of them. They use them to mail envelopes to themselves on the first day of the sale. The stamp of the post office proves the date. This envelope is called the first day cover. और ये जो एनवेलप है, यही, यही जो लिफाफा है, इसे ही कहा जाता है फर्स्ट डे कवर, जैसा कि हमने यहाँ पे देखा हुआ है। Now let's see the next question. How does Charlie describe the past? यहाँ पे पूछा जा रहा है कि जो चार्ली है वो पास्ट को किस तरह से डिस्क्राइब करते हैं। तो पास्ट को इस तरह से डिस्क्राइब करते हैं कि जो पास्ट की लाइफ है वो काफ़ी पीसफुल है, वो काफ़ी नाइस है, काफ़ी प्रिटी है। वहाँ हर कोई जो है इंजॉय करते हैं अपने अकॉर्डिंग, नेचुरली इंजॉय करते हैं। वहाँ हर कोई एक दूसरे की मदद करते हैं, एक दूसरे को कंपनी देते हैं और वहाँ पे पूरी तरह के तरीके के साथ शांति है। वहाँ पे किसी भी तरह की इनसिक्योरिटी, वार नहीं है, जैसा कि मॉडर्न वर्ल्ड है। तो इस तरह से वो कहते हैं। तो हमारा आंसर हो जाएगा Charlie describes the past as a time when things were pretty nice and peaceful. It was a time when people enjoyed one another's company. They nurtured hobbies just for fun and not to escape from the realities of life. तो ये हमारे आंसर रहेंगे। Now let's see the next question. What confirmed that Charlie was in the year 1894? तो यहाँ पे पूछा जा रहा है कि क्या कंफर्म करता है कि जो चार्ली है वो 1894 की दुनिया में है या दुनिया में थे। तो ये दो बातें हैं। जब वो वहाँ पे जाते हैं, जब वो ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के थर्ड लेवल पे वो जाते हैं, तब वो पाते हैं क्या? वो पाते हैं एक न्यूज़पेपर को जिसका नाम है द वर्ल्ड। और उस समय, उसके समय में द वर्ल्ड नाम का जो न्यूज़ था वो बंद हो चुका था, यानी काफी वर्ष पहले ये न्यूज़ बंद हो चुका था, लेकिन वो वहाँ पे द वर्ल्ड नाम की न्यूज़ को देखते हैं, जिससे कंफर्म हो जाता है कि वो 1894 की दुनिया में थे। दूसरी बात यह है कि जब वो लाइब्रेरी में जाते हैं, जब वो लाइब्रेरी में जाते हैं तो वहाँ पे एक फाइल होती है, उस फाइल में लिखा होता है 1894, यानी वहाँ पे डेट लिखा होता है, जिसमें, जिससे भी ये कंफर्म होता है कि वो कहाँ पे थे, वो 1894 की दुनिया में थे। तो हमारा आंसर हो जाएगा at the third level of the Grand Central Station, Charlie saw the newspaper The World. The paper had not been published since then. Hence, this confirms that he was in the year 1894. Now let's see the next question.
Who is the tiger king, why does he get this name? यहाँ पे पूछा जा रहा है कि जो टाइगर किंग है वो कौन है और उसे ऐसा नाम क्यों मिला। द टाइगर किंग जो है वो प्रतिबंधपुरम के एक महाराज थे और उन्हें ये नाम इसलिए मिला क्योंकि इन्हें टाइगर को मारने का स्किल प्राप्त था, क्योंकि इनके पास एक कौशल था जिससे इन्होंने ढेर सारे टाइगर को मारा था। तो ये हमारा आंसर इस तरह से हो जाएगा, the tiger king is the Maharaja, Maharaja of Pratibandhpuram. He gets this name for his skill in killing tigers. Tigers को मारने की स्किल की वजह से उनका नाम ऐसा पड़ा। Now let's see the next question. What did the royal infant grow up to be? यहाँ पे पूछा जा रहा है कि जो रॉयल इन्फेंट है यानी शाही शिशु है वो बड़ा होकर के क्या बना, किस तरह से बना। तो द टाइगर जो, जो किंग है, यानी कि वो शुरू में तो किंग नहीं थे, वो रॉयल इन्फेंट थे यानी शाही शिशु थे। वो बड़े होकर के, वो बड़े होकर के क्या बने, वो बड़े होकर के टाइगर हंटर बने, टाइगर का शिकार करने वाले बने। वो बड़े हो, वो दिन प्रतिदिन काफी बढ़ते गए बढ़ते गए, वो काफी शक्तिशाली होते गए। वो विदेशी गाय का दूध पीते थे और विदेशी जो व्यक्ति है, english मैन है, उनसे वो शिक्षा लेते गए और इस तरह से वो क्या बने, टाइगर के हंटर बने, टाइगर हंटर बने। तो हमारा आंसर हो जाएगा the royal infant grew taller and stronger day by day. He drank the milk of an English cow. विदेशी काउ का वो दूध पीते थे and tutored by an Englishman. He grew up to be a tiger hunter. इस तरह से वो टाइगर हंटर बने। Now let's see the next question. What will the Maharaja do to find the required number of tiger to kill? यहाँ पे पूछा जा रहा है कि जो महाराजा है, द टाइगर किंग है, वो रिक्वायर्ड टाइगर्स को प्राप्त करने के लिए उन्होंने क्या किया। तो उनका लक्ष्य ये था कि ये जो है कंप्लीटली हंड्रेड टाइगर्स को ये मारेंगे, लेकिन इन्होंने दस वर्ष में सत्तर टाइगर्स मारे थे। अब ये हुआ कि इनके राज्य में टाइगर्स की कमी हो गई। अब ऐसे समय में इनको तीस टाइगर्स की और आवश्यकता थी। तब इन्होंने क्या किया, इन्होंने ये किया कि इन्होंने शादी का प्लान बनाया और किनसे, एक ऐसे राजा की बेटी से जिनके यहाँ ढेर सारे टाइगर्स हो, यानी जिनके राज्य में ढेर सारे टाइगर्स हो, ताकि ये अपना लक्ष्य पूरा कर सके, और इसलिए इन्होंने शादी किया। तो ये था उनका काम। तो इस तरह के जो टाइगर्स थे, इन टाइगर्स को उन्होंने मारा था आगे चल करके। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा, Maharaja killed 70 tigers within 10 years, but suddenly the tiger population in his kingdom became extinct. So he wanted to marry in the royal family of a state with a large tiger population. So he ordered his diwan to find the right girl for him.
और आगे क्या हुआ, आगे इन्होंने 99 टाइगर्स तो मारे, लेकिन हंड्रेड, 100 कंप्लीटली ये नहीं मार सके, क्योंकि 100 नंबर का जो टाइगर था वही इनके मौत का कारण था। और वो टाइगर कौन था? वो टाइगर था वो लकड़ी का, ठीक है। तो ये स्टोरी थी। Now let's see the next question. The modern world is full of insecurity, fear, war, worry and stress. What are the ways in which we attempt to overcome them? यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि जो मॉडर्न वर्ल्ड है वो insecurity, fear, war, worry, stress, इन सारी चीज़ों से भरा पड़ा है। ऐसे कौन-कौन से वेज है, तौर तरीके हैं जिसके द्वारा हम इन सारी चीज़ों पे, अ, काबू पा सकते हैं, विजय हासिल कर सकते हैं। तो इसी, इस पर विजय हासिल करने के ढेर सारे तौर तरीके हैं, वो डिपेंड करता है हमारे ऊपर कि हमारी रुचि क्या है, हम किस चीज़ में इंटरेस्ट रखते हैं इनके द्वारा। और इसके अलावा वो अपने हिसाब से बताते हैं, क्या बताते हैं कि, अ, कई सारी चीज़ें जैसे स्टैम्प कलेक्टिंग का काम हो गया, और, अ, म्यूजिक सुनना है, लिसनिंग टू म्यूजिक हो गया, यानी गाने सुन करके, गार्डनिंग का काम करके, स्टडी यानी पढ़ाई वगैरह करके, जगह जगह जा करके घूम करके, है ना, पिकनिक्स में जा करके, तो इन सारी चीज़ों के द्वारा, इन सारे क्रियाकलापों के द्वारा हम इन सारी चीज़ों पे यानी insecurity, fear, war, worry, stress, इन सारी चीज़ों पे हम ओवरकम कर सकते हैं, यानी विजय हासिल, विजय हासिल कर सकते हैं। ये इस तरह के जो क्वेश्चंस रहते हैं ना, ये आपके 6 नंबर के आने वाले हैं। और 6 नंबर के क्वेश्चंस में आप ध्यान रखिए, आपको लगभग 80 वर्ड्स में आंसर्स देने हैं और पैराग्राफ चेंज करके जरूर लिखिएगा ताकि आपको पूरे के पूरे नंबर मिले, जैसा कि यहाँ पे मैंने पैराग्राफ चेंज किया हुआ है, ठीक है। और ये एकदम सिद्ध में होना चाहिए, एक लगना चाहिए ऐसे पैराग्राफ आप यदि आप चेंज कर रहे हो तो, तो 2 से 3 पैराग्राफ में आप अपने अकॉर्डिंग लिख सकते हैं। तो ये आपके 6 नंबर के आएँगे। Now let's see the next question. Give the character sketch of Charlie. यहाँ पे पूछा जा रहा है कि चार्ली के बारे में, उनके चरित्र के बारे में बताइए। तो चार्ली एक सिंपल सा मैन है जो न्यूयॉर्क में रहता है, जिनकी एज 31 ईयर है और देखा जाए तो वो अपनी वाइफ से भी काफ़ी प्रेम करता है। इसीलिए जब वो गेल्सबर्ग जाने की कोशिश करता है या वो टिकट खरीदने के लिए वो प्रयास करता है तो वो अपनी वाइफ के लिए भी वो टिकट खरीदता है। इट मीन्स वो 2 टिकट की मांग करता है। तो एक अच्छा हस्बैंड भी है, एक अच्छा इंसान भी है और वो अपने मॉडर्न वर्ल्ड से, इस दुनिया से, अपने मॉडर्न वर्ल्ड से वो खुश नहीं है, क्योंकि जो मॉडर्न वर्ल्ड है वो इनसिक्योरिटी, फियर, वार, स्ट्रेस, तनाव और, अ, वरी, चिंता से, अ, जो है भरा पड़ा है। इसलिए वो जो है मॉडर्न वर्ल्ड को पसंद नहीं करता है, वो 1894 की दुनिया को पसंद करता है और इसीलिए वो ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के थर्ड जो लेवल है, थर्ड लेवल है, उसे वो ढूँढने की कोशिश करता है और वो 1894 यानी अपने पास्ट लाइफ में जाने की कोशिश करता है, क्योंकि वहाँ की जो दुनिया है वो काफ़ी पीसफुल है। तो इस तरह से हम इसके बारे में लिख सकते हैं। ये भी आपके छः नंबर के आने वाले हैं, जिसमें आप इस तरह से पूरे के पूरे आंसर 80 वर्ड में लिख सकते हैं और इस तरह से आप पैराग्राफ चेंज करके लिखेगा ताकि आपको पूरे के पूरे नंबर मिले। आपको ज़्यादा से ज़्यादा नंबर दिलाने के लिए, आपको आपके एग्जाम में सक्सेस करने के लिए हमारी टीम लगातार आपको ढेर सारे वीडियोस अलग-अलग सब्जेक्ट्स के सब्जेक्ट्स के देते जा रहे हैं ताकि आप अपनी परीक्षा में सफल हो। मैं मिलूंगा एक इंटरेस्टिंग लेसन के साथ नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।